Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा, राजस्थान REET भर्ती परीक्षा और राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान इतिहास की क्लास शुरू की गई थी, जिसमें अपन ने कल महाराणा प्रताप के बारे में पढ़ा था और अपनी आठ क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें नब्बे नंबर की क्लास है, महाराणा प्रताप के आगे अमर सिंह के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो है वो आपको पूरा देखना है और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बेल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करना है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
आज दोस्तों चौदहवां नंबर का इंपॉर्टेंट राजा है और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भी है ये, ठीक है। तो दोस्तों राजा है अमर सिंह प्रथम, ठीक है। और ये पुत्र किसके थे? तो ये महाराणा प्रताप के पुत्र थे, ठीक है। महाराणा प्रताप के बाद में शासक कौन बनता है? तो अमर सिंह बनता है, ठीक है। पंद्रह सौ सत्तानवे से 1620 ईस्वी तक इनका शासनकाल रहता है, ठीक है। और उधर देखो 1605 में अकबर की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद में जहांगीर, और जहांगीर के बाद में दोस्तों यहाँ पे शाहजहां शासक बनता है दिल्ली में, ठीक है। तो देखो मेवाड़ मुगल संधि, मेवाड़ मुगल संधि है वो 5 फरवरी 1615 को हुई थी, ठीक है। तो 5 फरवरी 1615 को किसका शासन था? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं 1615 से लेके 1627 तक, ठीक है, 1615 से लेके 1627 तक जहांगीर का शासनकाल था, ठीक है, दिल्ली में। तो दोस्तों देखो 5 फरवरी 1615 को मुगल मेवाड़ संधि हुई थी, तो किसके शासनकाल में हुई थी? तो दोस्तों जहांगीर के शासनकाल में हुई थी ये, ठीक है, याद रखना 5 फरवरी 1615 मुगल मेवाड़ संधि, ठीक है। यह संधि अमर सिंह व मुगल बादशाह जहांगीर के बीच में हुई थी। अमर सिंह ने संधि की, ठीक है, संधि किसने की? अमर सिंह ने। और ये किस किस के मध्य हुई? तो अमर सिंह और मुगल बादशाह जहांगीर के मध्य ये संधि हुई थी। अब देखो युवराज करण सिंह जो अमर सिंह का बेटा था, तो दोस्तों युवराज करण सिंह के दबाव के कारण अमर सिंह ने संधि की थी, ठीक है। संधि की तरफ से शाहजहां यानी कि जहांगीर का बेटा ने संधि की थी, ठीक है, यानी कि संधि है वो जहांगीर के बेटे की तरफ से यानी कि शाहजहां की तरफ से हुई थी, ठीक है। और अमर सिंह का बेटा था जिसका नाम था करण सिंह। करण सिंह के दबाव में आकर दोस्तों अमर सिंह ने यह संधि की थी। मेवाड़ की तरफ से संधि का प्रस्ताव शुभकर्ण व हरिदास जाला गए थे, ठीक है। संधि का प्रस्ताव लेकर कौन गए थे? तो शुभकर्ण और हरिदास झाला, याद रखना ये दो नाम, शुभकर्ण और हरिदास झाला, ये दोनों दोस्तों मेवाड़ की तरफ से संधि लेके गए थे जहांगीर के पास, ठीक है, याद रखना। अब देखो अमर सिंह ने संधि तो कर ली थी, लेकिन अमर सिंह ने क्या किया कि कुछ शर्तें रखी, ठीक है, कुछ शर्तें रखी थी जहांगीर के सामने। तो वो शर्तें कौन सी थी? तो देखो मेवाड़ का राणा मुगल दरबार में नहीं जाएगा, यानी कि मेवाड़, मेवाड़ का जो राणा है, राजा है, ठीक है, वो मुगल दरबार में नहीं जाएगा, बल्कि उसके स्थान पर युवराज जाएगा। यानी कि अमर सिंह खुद नहीं जाएगा अगर राजा होता है तो, और उसके स्थान पर करण सिंह जाएगा, ठीक है। मेवाड़ मुगलों को एक हजार घुड़सवारों की सहायता देगा। मेवाड़ है वो मुगलों को एक हजार घुड़सवारों की सहायता देगा। चित्तौड़ का किला मेवाड़ को वापस दिया जाएगा, लेकिन उसका पुनर्निर्माण नहीं करवाएगा, ठीक है। तो चित्तौड़ का किला तो वापस उस समय किसके पास था? तो दोस्तों जहांगीर के पास था उस समय। तो संधि के अंदर ये शर्त थी कि जो मेवाड़ सॉरी चित्तौड़ का किला था वो मेवाड़ को वापस दिया जाएगा, लेकिन मेवाड़ है वो उसका पुनर्निर्माण नहीं करेगा। मेवाड़ के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए जाएंगे। तो दोस्तों ये भी इसमें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि मेवाड़ की कोई भी लड़की या औरत है वो उसकी शादी है वो मुगल बादशाहों के साथ में या उनके परिवार के साथ में उनकी शादी नहीं होगी, ठीक है। यानी कि मेवाड़ के साथ वैवाहिक संबंध है वो स्थापित नहीं किए जाएंगे। जयपुर ने कर लिया था, जोधपुर ने कर लिया था, ठीक है। अब देखो संधि का महत्व क्या था। संधि का महत्व देखो, राणा सांगा व प्रताप के समय से जो स्वतंत्रता की भावना चली आ रही थी उसमें कमी आई, ठीक है। जो राणा सांगा और महाराणा प्रताप के समय से जो स्वतंत्रता की भावना चली आ रही थी मेवाड़ में, वो उसमें दोस्तों काफ़ी कमी देखने को मिली। संधि के कारण शांति व्यवस्था स्थापित हुई, अतः इससे कलात्मक गतिविधियों को बढ़ावा मिला, ठीक है। यानी कि संधि के कारण क्या हुआ, पहले लड़ाइयाँ होती थी तो डर रहता था, लड़ाई करने जाना था, लेकिन अब इस संधि के कारण क्या हुआ कि शांति की व्यवस्था है वो स्थापित हो गई और इससे जो अनेक कलात्मक गतिविधियां हैं उनको बढ़ावा मिला। अब देखो आगे देखते हैं, युवराज करण सिंह मुगल दरबार में हाजिर हुआ। जहांगीर ने उसे पाँच हजार का मनसब प्रदान किया, ठीक है, यानी कि पाँच हजार का मनसबदार बनाया। किसने? जहांगीर ने। किसको? तो युवराज करण सिंह को। युवराज करण सिंह कौन था? तो दोस्तों अमर सिंह का बेटा, ठीक है, याद रखना। देखो जहांगीर ने प्रसन्न होकर अमर सिंह व करण सिंह की मूर्तियां आगरा के किले में लगवाई थी। आप आपने सुना होगा कि दोस्तों किसकी मूर्ति लगाई थी, तो जयमल फत्ता की, जयमल और कल्ला राठौड़ की दोस्तों मूर्ति लगवाई थी आगरा के किले में, जिसे बाद में औरंगजेब ने तोड़वा दिया था। और जहांगीर ने दोस्तों अमर सिंह और करण सिंह की मूर्तियां हैं वो आगरे के किले में लगवाई थी, लेकिन बाद में दोस्तों औरंगजेब ने उनको गिरा दिया था, ठीक है, याद रखना।
अब देखो सर थॉमस रो जो प्रथम यात्री थे विदेश से आने वाले, तो सर थॉमस रो ने कहा था इस संधि के बारे में कि मुगल बादशाह ने मेवाड़ के राणा को समझौते के अधीन किया, न कि ताकत से, ठीक है। यानी कि मुगल बादशाह ने मेवाड़ के राणा को है वो समझौते के तहत अधीन किया था, ताकत के बल पर नहीं कर पाया था, ठीक है। अमर सिंह इस संधि से दुखी होकर राजकार्य छोड़ देता है। अमर सिंह इस संधि के संधि से दुखी होकर राजकार्य छोड़ देता है तथा नौ चौकी पाल जो राजसमंद में स्थित है, तो दोस्तों नौ चौकी पाल नामक स्थान पर अं-, अपने अंतिम दिन व्यतीत करता है और इसी स्थान पर बाद में राजसमंद झील बनवाई गई थी। तो देखो पहले नौ चौकी पाल थी, ठीक है, वहाँ पर अमर सिंह ने जो अपना अंतिम समय था वो बिताया था और उसके बाद में दोस्तों वहीं पर भी वहीं पर ही है राजसमंद झील का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। अमर सिंह की छतरी है वो दोस्तों कहाँ पर है? तो अमर सिंह की छतरी है वो है आहड़ में। कहाँ पर है? आहड़ में। और दोस्तों अमर सिंह के समय मेवाड़ चित्रकला का या मेवाड़ चित्र शैली का विकास होता है, ठीक है। और अमर सिंह के बाद सभी मेवाड़ के जो महाराणाओं की छतरी है वो आहड़ में बनाई जाने लगी, याद रखना दोस्तों, ठीक है। सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट है कि अमर सिंह की छतरी कहाँ पर है, तो आहड़ में। और अमर सिंह के बाद में जितने भी मेवाड़ महाराणा हुए हैं उनकी सभी की छतरियां हैं वो आहड़ में मौजूद है। और मेवाड़ चित्रकला चित्रकला शैली का जो विकास है वो दोस्तों अमर सिंह के समय ही हुआ था, ठीक है। अब देखो आगे चलते हैं। पंद्रह नंबर का शासक है अपना करण सिंह। करण सिंह किसका बेटा है? तो अमर सिंह का बेटा है। ये दोस्तों 1620 से 1628 तक ये शासन करता है, ठीक है। तो देखो इसने उदयपुर में जग महलों सॉरी जग मंदिर महलों का निर्माण शुरू करवाया था। यानी कि उदयपुर में जग मंदिर महलों का जो निर्माण है वो शुरू किसने करवाया था? तो करण सिंह ने करवाया था, ठीक है। देखो शाहजहां अपने पिता से विद्रोह के दौरान इन्हीं महलों में रुका था। कौन से महलों में? तो जग मंदिर महलों में रुका था, ठीक है। देखो उदयपुर में महल बनवाए थे करण सिंह ने, कौन कौन से? तो एक था दिलखुश महल, क्या नाम था? दिलखुश महल। एक तो दिलखुश महल और एक है करण विलास महल, ठीक है। ये दो महल का निर्माण करवाया था किसने? करण सिंह ने। करण सिंह के बारे में आपको इतना ही याद रखना है। उसके बाद में दोस्तों शासक बनता है कौन? जगत सिंह, ठीक है। उसके बाद में शासक कौन बनता है? जगत सिंह। 1628 से लेकर सोलह तक इनका शासनकाल रहता है। देखो इसने जग मंदिर महलों का निर्माण पूरा करवाया था। इन्होंने क्या किया था? जग मंदिर महलों का निर्माण है वो पूरा करवाया था। इसने उदयपुर में जगदीश मंदिर का निर्माण करवाया था। इसने उदयपुर में जगदीश मंदिर का निर्माण है वो करवाया था, ठीक है। देखो जग मंदिर महलों का निर्माण है वो शुरू किसने किया था? तो करण सिंह ने। और जग मंदिर महलों का निर्माण पूरा किसने किया था? तो जगत सिंह ने, ठीक है। और उदयपुर में जगदीश मंदिर यानी कि जगन्नाथ मंदिर का जो निर्माण है वो दोस्तों जगत सिंह प्रथम ने करवाया था। इसे अति सुंदर होने के कारण सपने में बना मंदिर कहा जाता है। यह मंदिर है वो इतना सुंदर है कि ऐसा कहा जाता है कि सपने में बना ये मंदिर है, ठीक है। इस मंदिर की जगन्नाथ राय प्रशस्ति के लेखक कृष्ण भट्ट था। तो दोस्तों यहाँ पर एक प्रशस्ति भी लगी हुई है, ठीक है, जिसका नाम था जगन्नाथ प्रशस्ति, और उसके लेखक कौन थे? तो कृष्ण भट्ट। कौन थे उसके लेखक? तो कृष्ण भट्ट है वो जगन्नाथ प्रशस्ति के लेखक थे, याद रखना, ठीक है। जगत सिंह की धाय माँ नेजूबाई, देखो याद रखना, एक तो पन्ना धाय थी धाय माँ, ठीक है, और अब मैं यहाँ पे जो बात कर रहा हूँ वो है जगत सिंह की धाय माँ। अब जगत सिंह की जो धाय माँ है वो कौन है? तो देखो जगत सिंह की धाय माँ है वो है नोजूबाई, याद रखना, नेजूबाई भी बोलते हैं इनको, नोजूबाई, ठीक है। जगत सिंह की धाय माँ नोजूबाई ने भी एक मंदिर का निर्माण करवाया जिसे धाय माँ का मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखना। तो दोस्तों जगत सिंह की धाय माँ थी जिसका नाम था नोजूबाई, और नोजूबाई ने दोस्तों क्या किया था, एक मंदिर का निर्माण करवाया था जिसका नाम था आ, क्या नाम था? तो धाय माँ का मंदिर, याद रखना, ठीक है। जगत सिंह प्रथम अपनी दानवीरता के लिए प्रसिद्ध था। जगत सिंह प्रथम है वो अपनी दानवीरता के लिए काफी प्रसिद्ध था, ठीक है। देखो जगन्नाथ प्रशस्ति और भी देखो दोस्तों इसमें मैं आपको थोड़ी सी एक चीज और बता देता हूँ कि 1631 ईस्वी में शाहजहां ने सुजान सिंह को मेवाड़ से अलग शाहपुरा भीलवाड़ा की रियासत है वो दे दी थी, ठीक है। और दोस्तों महाराणा ने पिछोला, पिछोला झील है वहां पर दोस्तों मोहन मंदिर और रूप सागर तालाब का निर्माण भी करवाया था, ठीक है। आपको इसमें जगत सिंह में याद क्या रखना है कि जग मंदिर महलों का निर्माण पूरा किसने करवाया? तो दोस्तों जगत सिंह ने। इसका निर्माण शुरू किसने किया था? तो वो किया था करण सिंह ने, ठीक है। उदयपुर में जगदीश यानी कि जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जगत, जगत सिंह प्रथम ने करवाया था, ठीक है। और इस मंदिर में जो जगन्नाथ प्रशस्ति लगी हुई है, ठीक है, उसके रचयिता कौन है? तो वो है कृष्ण भट्ट, ठीक है। आपको ये चीज़ें इसमें याद रखनी है। और एक चीज़ और मैंने आपको बताई थी इसमें कि जगत सिंह की धाय माँ थी जिन, जिनका नाम था नोजूबाई, क्या नाम था? नोजूबाई, ठीक है। और नोजूबाई ने एक मंदिर का निर्माण कराया था जिसे धाय माँ का मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है।
तो दोस्तों ये हो गई आज की अपनी राजस्थान इतिहास की क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। नौ क्लास अपनी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। कल इसमें दसवीं नंबर की क्लास आएगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के पास में, व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक पे, तो दोस्तों शेयर ज़रूर करें ताकि क्लास है वो और भी स्टार्ट की जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग देख सकें, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे तभी ही मैथ की क्लास और बाकी कंप्यूटर की क्लास है, साइंस की क्लास है, ये भी स्टार्ट की जाएगी, क्योंकि लड़के कम हैं इसकी वजह से दोस्तों प्रतिदिन क्लास नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों एक बार सभी शेयर कर देंगे तो दोस्तों एक सभी लड़के जुड़ जाएंगे, तो दोस्तों प्रॉपर क्लासें हैं वो सारी की सारी स्टार्ट कर दी जाएगी। अभी तीन क्लास स्टार्ट हैं पटवार भर्ती के लिए, राजस्थान इतिहास, राजस्थान ज्योग्राफी और एक संविधान, तीन क्लास स्टार्ट की गई है, बाकी की ओर स्टार्ट कर दी जाएगी। एक बार सभी लड़के पटवार भर्ती के जो तैयारी करने वाले हैं वो जुड़ जाए तो ठीक है। जय हिंद, जय भारत।